फ्रेंड्स सब्स्राइब कीजिए घरसंसार वास्तु शास्त्र को और दबाईए इस नोटिफिकेशन बैल को ताकि आप देख सकें हमारे वीडियो को सबसे पहले ओम स्री गणेशॉय नमहां पर्शनल्टी टेष्ट में हमारे मन की दुनिया का पता चलता है अक्सर हम जो बहर से दिखते हैं वह अंधर से नहीं होते हैं तस्विरों चित्रों या पहलीों को हम किस तरह से देखते हैं हमें सबसे पहले क्या आकरशित करता है इस से हमारे इस वीडियो में हम आपको एक तस्वीर दिखा रहे हैं इस तस्वीर में चांद और समुद्र दिख रहा है हर तस्वीर एक दूसरे से अलग है किसी तस्वीर में चांद दाएं या बाय है और समुद्र की लहरे किसी तस्वीर में उपर निश्य उड़ती दिख रही है आप देखिए कि आपको कौन सी तस्वीर आपके अनुकूल लग रही है जादा लहरे वाले या कम लहरे वाले चलिए अगर आपने चुन ली है तस्वीर तो जानते हैं अंदर से कैसे हैं आप अगर आपने पहली तस्वीर चुनी है तो इस तस्वीर को करीब 20 परतिशत लोगों ने चुना है और इस तस्वीर का मतलब बेहद खास है इस तस्वीर में चंदरमा दाएं हैं और समुद्र की लहरे शौन्थ हैं जिससे पता चलता है कि आपकी असली पहचान क्या है आपके एक्छाओं अनन्त हैं बजबन से आपके कलपना शक्ति बहुत रही है आपके सपने और भविश्य के प्लान बहुत बड़े हैं आप हर दिन अपने दिमाग को अपने एक्छाओं के पूरति के लिए प्रोत्साहिद करते हैं आप अपने लक्ष को पाकर ही रहते हैं जब प्यार और दोस्ती की बात आती है तब भी आप बदलते नहीं हैं और इसलिए आपके पार्टनर सालों साल नहीं बदलते आप जिंदिगी भर के लिए दोस्ती करते हैं बविश्य के लिए आपके बहुत बड़े प्लान है आप अपना बिजनेस भी करना चाहते हैं जो कि आपको सफलता दिला सकता है अगर आपने दूसरी तस्वीर चुनी है तो दस में से तिन लोगों ने दूसरी तस्वीर को चुना है तस्वीर में चांद दाहिनी तरफ है और समुद्र की लहरे बहुत उची है आप काफी भावनात्पक इंसान है आप अपने अधिकतर फैसले दिल से ही करते हैं ऐसे लोग बहुत द्यायालू इमानदार और उदार होते हैं ये लोग अपने जैसे ही लोगों की तलाश में रहते हैं अगर इन्हें ऐसे लोग मिल चाते हैं तो ये बहुत खुश रहते हैं बदलाव इन्हें पसंद होता है लेकिन अगर वो इनकी तो जिन्दगी गुलजार है यही आपका ख्याल रहता है ये लोग दुसरों को हमीशा खुश रखना चाहते हैं एकने इस बात में विश्वास रखते हैं कि जिन्दगी की ट्रेन का इंजन खुशी ही है ये लोग थोड़े अविश्वसनिये होते हैं लेकिन एक बार इन में विश्वसनियेता का गुणा आ जाता है तो फिर इन्हें कोई पीछे नहीं छोड़ सकता तिसरा अगर आपने तिसरी तस्विर को चुना है तो आप उन 15 फिजदी लोगों में से हैं जिन्होंने खुशी खुशे इस तस्विर को चुना तस्विर में बना चांद वाई आपके तेज दिमाग से कोई चीज नहीं छुड़ते और आपके अंतरमन की आवाज आपको हमेशा कई मुश्किल हालात से बाहर निकाल देती हैं आपके बहुत सारे दोस्त होते हैं हाला कि आप अपने किसी भी काम को अकेले करने में ही विश्वास रखते हैं आपका मानना है कि अगर किसी भी काम को आप अकेले करेंगे तो इसका परिणाम हमेशा अच्छा होगा दुसरों की सफलता से कभी-कभी आपके अंदर इरश्या का भाव आ जाता है लेकिन जैसे ही आप इसके बार में गहनता से सोचते हैं आपको समझ आ जाता है कि आपको भी वहां तक पहुशने के लिए कड़ी महनत की जरूरत है पात करने और किसी भी मुद्दे पर बहस करने के आप में आपार छमता है आप जिससे भी मिलते हैं उसे अपना बना लेते हैं चौथा अगर आपने चौथी तस्वीर को चुना है तो 35 फिजदी लोगों ने इस तस्वीर को मिल है आप हमेशा चीजों को बेहत सहजता के साथ करते हैं आसकर कि आप जब कोई फैसला लेते हैं तो वो बेहत धैरी के साथ करते हैं जानने के एक्छा आपके अंदर कूट कूट कर भरी हुई है तिरब आपको अपने आसपास मौजूगूद चीजों को जानने की जरूर करना चाहते हैं पहाणों की सेर करना आपको बहत पसंद है आप बंजी जंपिंग और रिवर रॉप्टींग जैसे रोमान्द से भरपूर काम करने से भी नहीं चुकते इन सबी के बाद आपको आराम करने की ज़वरत है तो कभी भी अपने दोस्तों और पार्टनर के साथ आर राज